यूनान में मैगनस नाम का एक गडरिया था जो इड़ा परवत पर भेड़े चराया करता था एक दिन भेड़े चराते चराते एक बहुत भी आश्चर्य चनक घटना घटी भेड़े चराते चराते जब वे ठक गया तो एक पत्थर पर बैठ गया जोकी आदा जमीन के अंदर धसा हुआ था और आदा जमीन के उपर था मैगनस के हाथ में एक लोहे की चड़ी थी आराम करने के बाद जैसे ही मैगनस उठा उसने देखा कि उसकी लोहे की छड़ी उस पत्थर से चिपक गई है यह देखकर मैगनस बहुत ही आश्चर्य चकित हुआ उसने उस छड़ी को छुडाने की बहुत कोशिस की लेकिन वो छड़ी नहीं चूटी उसके बाद उसने अपने दोनों पैर उस पत्थर पर रखकर उस चड़ी को छुडाने की कोशिस की लेकिन उसने देखा कि उसके जोते भी उस पत्थर पर चिपक गए हैं वो बहुत ही डर गया उसे लगा कि यह किसी भूत पिशाच की वज़े से हो रहा है वह डरकर गाउं की तरफ भागा गाउं में जाकर उसने सारे गाउंवालों को ये बात बताई इसके बाद सारे गाउंवाले अपने हत्यार लेकर उस पत्थर की ओर चल दिये वहाँ जाकर उन लोगों ने देखा कि उस चड़ी पर लोहे का एक कवर लगा हुआ है और उसके जूतों में भी लोहे के कीले है इस बात से वो समझ गए कि यह पत्थर लोहे की चीजों को पकड़ता है उन लोगों ने उस पत्थर को वहाँ से उठा लिया और अपने साथ ले आए तो इस तरह चुम्बक की पहचान हुई और उसी लड़के के नाम पर इसका नाम मैगनेट पड़ गया तो दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भीए